स्वागत है आपका Getisys के हिंदी चानल पर मैं हूँ अकांक्षा और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Facebook Marketplace feature के बारे में ये feature इतना interactive है कि I think सारे Facebook users को इसके बारे में पता होगा, ज्यादा तर लोगी से use करते भी होंगे और कभी ना कभी किया होगा, लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम एक concern के बारे में बात करेंगे जो है Facebook Marketplace feature का icon ना आने का, बहुत सारे users का ये complaint रहता है कि Facebook Marketplace का जो shortcut है वो उनके home page पर या shortcut bar में नहीं दिखाए देता है तो पहले इस query को solve करते हैं देखे अगर आपके भी Facebook home page पर उपर इस तरह Marketplace का option नहीं आता है तो आप यहाँ टॉप राइड में अपने profile icon पर tap करें नीचे shortcuts में Marketplace का option आपको मिल जाएगा बट इन केस यहाँ भी अगर आपको Marketplace का option शो नहीं हो रहा है तो इसके लिए अब settings को select कर लें अब इस page के preferences section में navigation bar पर tap करें यहाँ customize the bar का option आपको मिलेगा इसको select कर लें और यहाँ Marketplace के option को pin कर लें ताकि यह option हमेशे आपके shortcut bars में permanently saved रहे अब हम बात करने वाले हैं Facebook के marketplace feature की इस जगा आपको दुनिया के सारे goods and services मिल जाएंगे खरीदने के लिए हो चाहिए बेचने के लिए हो यहाँ आपको pencil से लेकर airplane तक और bed sheet से लेकर घर तक मिल जाएगा वेल अगर आपने यह feature अभी तक try नहीं किया है या आप इससे unaware हैं तो मैं इस video में आपको एक छोटा से demo देने वाली हूँ जिसके बाद आप असानी से इसको use कर सकते हैं तो Facebook marketplace खोलते ही आपको यहाँ बहुत सारे products दिखाई देंगे list किये हुए sell होने के लिए यहाँ categories button पर tap करके आपको variety of products मिल जाएंगी जिन्हें आप choice के according सिलेक कर सकते हैं इसके अलावा अगर आप चाहें तो marketplace पर अपना कोई product बेज सकते हैं इसके लिए simply sell button पर click करें यहाँ सारी necessary information पहले तो fill out कर लें जैसे की product की कोई picture या video, product का name, price, उसकी category, उसकी condition, उसका छोटा मोटा description बगेरा अब यहाँ अपनी precise location भी आप share कर सकते हैं ताकि आपके कोई आसपास के buyers हूँ, उन्हें आप आसानी से ढूंड ले या वो आपको आसानी से ढूंड ले इतना ही नहीं आप marketplace पर alerts भी setup कर सकते हैं ताकि जब भी कोई seller आपका favorite या particular product को list करे marketplace पे तो facebook उसके लिए आपको notify कर दे, marketplace पर right में बने इस head icon पर tap करें, यहाँ सबसे नीचे settings पर tap करें, उसके बाद notifications को select करें, अब यहाँ buying में आपको message from sellers, update, saved searches, recommended for you, message from buyers, tip for sellers etc. करके बहुत सारे अलग-अलग categories of notification बन जाएंगे, जिससे आप अपने आप अराम से इनको toggle on और off करके, अपने लिए messages के और notifications के alerts set कर सकते हैं. Facebook marketplace आज के टाइम पर one of the best buying and selling communities वे से एक है, यहाँ आपको बहुत सारे options, offers, discounts वगेरा available होंगे, और अगर आप एक seller हैं तो आपके लिए endless options होते हैं अपने लिए audience और buyers को collect करने का, लेकिन as a responsible Facebook and marketplace user, आपकी ये भी responsibility बनती है कि आप product delivery और payment से related scams और scammers से careful रहे हैं. तो आज के वीडियो में इतना ही, अगर आपको वीडियो पसंद आया होते हैं इसे like और comment करना ना भूले और हमारे चानल को subscribe कर ले for more such videos.